नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे कि Mealy बग को घरेलू उपाय से कैसे control कर सकते हैं। मैं जिस चीज़ से Mealy बग को control करके दिखाऊंगा वो सभी घरों में किचन में इजीली अवेलेबल रहती है। जैसा कि आप देख रहे हैं, Mealy बग मेरे इस क्रेसुला के पौधे में लगना स्टार्ट हो गया है। Mealy बग वैसे तो ज़्यादातर गुड़हल में देखा जाता है, लेकिन गुड़हल के अलावा भी कई सारे ऐसे पौधे हैं जिस पर Mealy बग काफ़ी अटैक करता है। इनमें ऐसे पौधे होते हैं जिनकी पत्तियों में सॉफ्टनेस होती है, जैसे पोर्टुलाका, succulents वैरायटी, तुलसी, टमाटर, मिर्च व बैगन। इस तरह की सभी पौधों में Mealy bugs का अटैक रहता है। इसे आसानी से control करने के लिए ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करना होता है जो Mealy bugs की सफ़ेद परत को हटा दे, क्योंकि वही इसके लिए सुरक्षा कवच का काम करती है। Mealy बग की सफ़ेद परत जब तक नहीं हटेगी तब तक इस पर किसी भी तरह की इंसेक्टिसाइड्स का भी असर नहीं होता है। सफ़ेद लेयर को रिमूव करने के बाद आप नीम ऑयल का Mealy बग पर स्प्रे कर दीजिए, वो ईजिली control हो जाएगा। दोस्तों, Mealy बग खास तौर से स्प्रिंग सीजन से एक्टिव होना स्टार्ट करता है, यानी स्प्रिंग सीजन से इसका अटैक होना स्टार्ट हो जाता है और पूरे गर्मी बरसात में यह अपनी संख्या खूब बढ़ाते हैं। उमस व गर्माहट वाले मौसम में ये खूब पनपते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं जिस चीज़ का इस्तेमाल करने वाला हूँ वो चीज़ है नींबू। नींबू में सिट्रिक एसिड होता है। जब यह Mealy बग की सफ़ेद लेयर में पड़ेगा तो वह ईजिली रिमूव होना स्टार्ट हो जाएगा। आप सिट्रस फ्रूट वाले सारे फ्रूट को यूज में ले सकते हैं, जो कोई भी एक आपके पास हो, जैसे मौसम्बी, संतरा, किन्नू, इनमें से कोई भी एक आप ले सकते हैं। वैसे तो Mealy बग की सफ़ेद परत सैनिटाइज़र या रबिंग अल्कोहल वगैरह से भी ईजिली रिमूव हो जाती है, लेकिन ये सारी चीज़ें केमिकल बेस होती है, इससे पत्तियां भी डैमेज हो सकती हैं अगर इसकी सही मात्रा यूज में ना ली जाए तो। लेकिन सिट्रस फ्रूट में ऐसा नहीं है। इसे आप रब करके Mealy बग की सफ़ेद लेयर हटा दीजिए, फिर सादे पानी का पत्तियों में स्प्रे कर दीजिए। अगर आपके सिर्फ एक पौधे में इसका अटैक हुआ है तो छोटे नींबू का चौथे हिस्से का रस भी पर्याप्त रहेगा। रस में कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। Mealy बग की सफ़ेद लेयर हटने पर वो निष्क्रिय होकर गिरने लगते हैं, जिस पर इंसेक्टिसाइड्स या नीम ऑयल का स्प्रे करके उसे आप control कर सकते हैं। अगर आपके बड़े पौधे में Mealy बग लगा है जिसे मैनुअली रिमूव करने में आपको परेशानी होती है, तो आप एक लीटर पानी में एक से दो नींबू का रस व शैम्पू की कुछ बूंदें ऐड करके आप स्प्रे कर सकते हैं। इससे पहले भी मैंने Mealy बग को control करने की वीडियो आपसे शेयर की हुई है। अगर आप उन्हें भी देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। यह वीडियो अगर आपको यूजफुल लगा हो, इस वीडियो की अभी आपको नीड थी, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए होने पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी ज़रूर से क्लिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.